ये अपने आप में दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों के लिए एक अध्ययन का विषय है, केस स्टडी का विषय है, जो मध्यप्रदेश की यूनिवर्सिटी द्वारा भी जरूर किया जाना चाहिए।
सुन रहे हैं आप, pm modi कितनी मजबूती से PM Awas Yojana को दुनिया की बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज के लिए स्टडी का विषय बता रहे हैं। शायद उन्हें मध्यप्रदेश में PM Awas Yojana की जमीनी हकीकत ठीक से पता नहीं है, इसीलिए मोदी ऐसा कह रहे हैं। प्रदेश में यूँ तो PM Awas Yojana शहरी और ग्रामीण में धांधली के आपने खूब किस्से सुने होंगे, खूब खबरें भी देखी होंगी। कहीं अपात्रों को आवास दे दिया गया, कहीं मृतकों के नाम से किस्त जमा हो गई, कहीं सरपंच सचिव और रोजगार सहायक के चहेतों को आवास मिल गया, तो कहीं जानबूझकर पात्रों के नाम पात्रता सूची से हटा दिए गए। और हाल ही में हमारे खास न्यूज बुलेटिन सूत्रधार में हमने आपको प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर के हाल दिखाए थे, जहाँ हितग्राही बीते चार साल से पोजीशन का इंतजार कर रहे हैं। यानी PM Awas Yojana शहरी हो या ग्रामीण, सभी जगह भर्राशाही मची हुई है। नमस्कार, मैं हूँ रामकृष्ण गौतम और आप देखना शुरू कर चुके हैं thesootr का बेहद खास कार्यक्रम सीएम हेल्पलाइन यानी कॉमन मैन हेल्पलाइन। और आज मैं आपको PM Awas Yojana से जुड़ी कुछ ऐसी ही हकीकत बताने वाला हूँ जिसे जानकर आप तय ही नहीं कर पाएँगे कि ये वाकई केंद्र सरकार की कोई अच्छी खासी योजना है या फिर कोई बड़ा स्कैम, जिसमें योजना को अंजाम तक पहुँचाने वाले जिम्मेदार लोग मजे से मलाई खा रहे हैं और जिसे योजना का लाभ मिलना चाहिए यानी आम जनता, वो बेचारी अपना हक पाने के लिए मारी मारी फिर रही है। तो चलिए आपको लेकर चलता हूँ आदिवासी बाहुल्य dindori जिले की सैर पर, जहाँ बजाग ब्लॉक की ग्राम पंचायत बछरगांव में pm modi के Dream Project में बड़ा स्कैम सामने आया है। पहले तो टारगेट पूरा करने के चक्कर में आधे अधूरे मकानों को सरकारी दस्तावेजों में कंप्लीट बता दिया गया और फिर जियो टैगिंग में गड़बड़ी कर दूसरे मकानों और हितग्राहियों की फोटो निकालकर योजना की किस्त ही हड़प ली गई। और सबसे हैरानी की बात तो यह है कि पीड़ित हितग्राहियों की बार-बार शिकायत के बाद भी सरकारी सिस्टम बेखबर बना बैठा है। ये हैं रमेश कुमार, जो योजना के लिए बाकायदा पात्र हैं। तमाम नियमों और शर्तों, सरकारी कसौटियों पर खरा उतरने के बाद रमेश के नाम पर पीएम आवास अलॉट हुआ। उन्हें किस्त का पैसा मिलना था ताकि वो अपना घर बनवा सकें, लेकिन इस बीच सचिव ने क्या खेल किया, खुद रमेश से सुनते हैं।
अपूर्ण भी है और पूर्ण भी लिख के वो दे दिया, जिसमें मेरे बगल वाले लड़का के सामने साइन फोटो लगे हैं और मेरा नाम वहाँ है।
और तो इसलिए मैं परेशान हूँ कि मेरे मकान भी बनना चाहिए और मैं गरीब आदमी किस प्रकार से मकान बनाऊँ। और पूरा बाकी जो रह गया सर, पैसा मैं पूरा निकाल के दे दिया चार किस्त ठेकेदार को। मेरा आवास अधूरा है सर, इसको पूरा करने के लिए मैं ऐसा रिपोर्ट कलेक्टर के पास गया था।
भाई वाह, क्या खेल किया है सचिव साहब ने। गांव के ही दूसरे व्यक्ति और आवास की फोटो लगाकर सचिव ने किस्त का पैसा अपने चहेते ठेकेदार को दे दिया। दूसरी तरफ कागजों में रमेश का आवास कंप्लीट है, लेकिन हकीकत में उनका मकान बन ही नहीं पाया है। अधूरे घर की तस्वीरें आप स्क्रीन पर साफ तौर पर देख सकते हैं। इससे जुड़े तमाम सरकारी दस्तावेज रमेश के पास उपलब्ध हैं। उन्होंने ग्राम पंचायत से लेकर जिला पंचायत और कलेक्ट्रेट तक मामले की शिकायत भी की, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। अब शायद आपको समझ में आना लगा होगा कि मैंने PM Awas Yojana को स्कैम क्यों कहा था। वैसे यह अकेले रमेश की कहानी नहीं है। बछर गांव की सरपंच ने बताया कि सिर्फ उनकी ही पंचायत में रमेश जैसे दर्जन भर से ज्यादा ऐसे हितग्राही हैं जिनके आवास कागजों में तो पूरी तरह बन गए हैं, लेकिन जमीनी सच्चाई कुछ और ही है।
जियो टैग गलत तरीके से किया गया है और दूसरे का आवास का फोटो खींच के दूसरे आदमी का फोटो लगा दिया गया है। और इसमें जो फोटो है ये भैया का नहीं है, अब इनका ये हीरा मरावी का है। ये ऐसे सोलह सत्रह आवास है सर जो पूर्ण है अभी तक, जिनको पूर्ण बताया गया है। कई अधिकारी आ चुके हैं सर, पर माने आए पर अभी तक कोई भी इनकी सुनवाई नहीं हो रही है। बस आए थे एक बार, मैं इसके लिए शिकायत कर चुकी हूँ कलेक्टर महोदय के पास जाके और अपना जिला पंचायत में भी मैंने दिया है, पर अभी तक कोई भी कुछ नहीं हो रहा सर कार्रवाई इनके लिए। ये बहुत धोखा हो रहा है सर गरीबों के लिए। इसमें ऐसा लगता है कि उच्च अधिकारी भी मिले हुए हैं जो अभी तक कोई कार्रवाई नहीं कर पा रहे हैं।
सरपंच का सीधा आरोप है कि ये कोई छोटा मोटा नहीं बल्कि बड़ा स्कैम है और इतना बड़ा स्कैम जिले के बड़े अधिकारियों की मिली भगत के बिना संभव ही नहीं है, ये सरपंच का कहना है। बहरहाल मामले की जानकारी जब क्षेत्र के विधायक और पूर्व कैबिनेट मंत्री ओमकार सिंह मरकाम तक पहुंची तो उन्होंने PM Awas Yojana को पहले तो आड़े हाथों लिया और फिर बीजेपी सरकार पर निशाना साधा।
गरीब आदमी परेशान है, कर्जे पे कई जगह से सामान उठा लिए हैं, जितनी आवश्यकता है राशि की वो राशि मिल नहीं रही है। इस विषय को लेकर के मैं लगातार विधानसभा में भी पिछले समय सरकार को वास्तविकता से परिचित कराने के लिए मैंने विधानसभा में अपनी बात रखा कि भाई ये स्थिति बन रही है, पर सरकार ने जो उत्तर दिया था कि कहीं कोई पैसे की कमी नहीं है, जितनी राशि दी जा रही है उतनी राशि में आवास बन जाता है। मैं आज भी बताना चाहता हूं, कोई भी स्वतंत्र एजेंसी चलें, वो हितग्राही के पास चलें, पता चलेगा कि वहाँ क्या स्थिति है। तो ये लक्ष्य प्राप्ति के लिए जो सरकार इस तरह की जियोटेक कहीं का किसी का फोटो कहीं का लगा रहे हैं, ये पूरा कोरम पूरा करने के लिए है, आंकड़े दिखाने के लिए है।
अब विधायक जी तो ठहरे कांग्रेस के सच्चे सिपाही, लिहाजा उनका फोकस लोगों की समस्याओं के समाधान से ज्यादा बीजेपी सरकार को कोसने पर है। मीडिया ने जिले के आला अधिकारियों को भी मामले की जानकारी दी और उनका पक्ष जानना चाहा तो वो कैमरे के सामने कुछ भी कहने से बचते नजर आए। अब इसका क्या मतलब हो सकता है, आप खुद ही समझ सकते हैं। यह समझना ज्यादा मुश्किल नहीं है। अफसरों ने ऑन रिकॉर्ड बात करने से आनाकानी की तो मीडिया ने सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री faggan singh kulaste से सवाल जवाब किया तो उन्होंने मामले को गंभीरता से लेकर उचित कार्यवाही कराने का रटा रटाया जवाब दिया।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा अगर है तो आप बताइए, हम उसकी कार्रवाई करेंगे। कलेक्टर साहब, मिश्रा जी कह रहे हैं कि आप जरा चेक करवा लो कहाँ पर फोटो किसी का है, घर किसी का है।
होटल लिस्ट में ना?
हाँ, नहीं नहीं, प्रधानमंत्री आवास।
ये आइडिया नहीं बता दीजिए।
तो ये जरा एक बार चेक करा लो जहाँ भी है।
कोई स्पेसिफिक केस है बताओ।
हाँ, कोई अगर नाम है तो बताइए, हम जरूर उस पर कार्रवाई करेंगे।
यह भी खूब है। dindori जिला मंडला लोकसभा के अंतर्गत आता है और faggan singh kulaste यहां से एक दो बार नहीं बल्कि सात बार के सांसद हैं। जी हां, सात बार के सांसद। वो केंद्र में राज्य मंत्री भी हैं और pm modi के बेहद महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट में इतनी बड़ी गड़बड़ी के बारे में पता चलने पर भी सिर्फ कार्यवाही का आश्वासन दे रहे हैं। अब faggan singh kulaste का जिक्र आ ही गया है तो आपको इनकी उपलब्धि भी बता देते हैं। कुलस्ते ने कुछ साल पहले dindori जिले के एक गांव को गोद लिया था जो dindori के आखिरी छोर में बसा है और इस गांव का नाम है बघाड़। ये गांव सांसद ग्राम तो बन गया, लेकिन इसकी तरक्की हुई या नहीं, विकास की चिड़िया यहां तक पहुंची या नहीं, तो इसके जवाब में आपको ये तस्वीर दिखाते हैं। स्क्रीन पर आप जो ये तस्वीर देख रहे हैं यही है केंद्रीय राज्य मंत्री और सांसद मोदी के मंत्री faggan singh kulaste की उपलब्धि। मोदी के मंत्री के गांव की किस्मत कितनी बदली है आपने देख ही लिया। विकास के नाम की चिड़िया यहां तक पहुंची ही नहीं। स्कूल और अस्पताल तो छोड़िए, गांव में ठीक-ठाक सड़क भी नहीं है जहां आराम से लोग चल सकें। किसी ग्रामीण की तबीयत बिगड़ती है तो परिजन उसे खटिया पर लादकर या ठेले पर ढोकर कई किलोमीटर पैदल चलकर अस्पताल तक पहुंचाते हैं। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी की बानगी है। तो भैया यही है सांसद महोदय कुलस्ते जी की बेमिसाल उपलब्धि। अब आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि जो सांसद अपने ही गोद लिए गांव की तरक्की नहीं कर पाया वो PM Awas Yojana की शिकायतों पर भला क्या ही गंभीरता बरतेंगे। खैर, बरतते हैं तो अच्छी बात है।
ये पक्के तौर पर तो नहीं कहा जा सकता कि वो गंभीरता दिखाएंगे। बहरहाल PM Awas Yojana में गड़बड़ी की शिकायत की जा चुकी है। अब ये देखना होगा कि सरकारी सिस्टम, विधायक और सांसद इस पर क्या रुख अपनाते हैं। इस खबर से जुड़े इनपुट हमें उपलब्ध कराए हैं dindori के साथी पत्रकार विजय तिवारी ने। बहरहाल अगर आपके गांव, कस्बे या शहर में भी ऐसी कोई समस्या है और शिकायत करने के बाद भी नहीं हो रही कोई सुनवाई, तो आप thesootr की सीएम हेल्पलाइन यानी कॉमन मैन हेल्पलाइन पर बेझिझक संपर्क कर सकते हैं। आप हमारे जिस भी डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म यानी फेसबुक, यूट्यूब या फिर ट्विटर पर यह एपिसोड देख रहे हैं, उसी प्लेटफॉर्म के कमेंट बॉक्स में जाकर thesootr को टैग करें और अपनी समस्या हमें बताएं। समस्या के साथ अपना नाम, पता और मोबाइल नंबर जरूर लिखें। तो अगली बार फिर आपसे किसी और मुद्दे को लेकर करूंगा मुलाकात। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, शुभ रात्रि।